अब बच्चों हम question number 8 solve करेंगे, बिटा वही simple सा पंडा है, इस तरह की equation को आपको यदी solve करना है, तो बिटा variable को एक तरफ करलो और number को बच्चों दूसरी तरफ करलो, equation solve करना है, देखे किस तरह से, आप घांदीजे, यहाँ बिटा दो जब बैने बली, एक तरफ करना है, किस यह 3, यह प्लस ताव और ने बिटा दूसरी तरफ गया, माइनस ताव हो गया, हमने बच्चों variable एक तरफ करने, और number एक तरफ करने, अब इसे solve करने, देखे किसे, 2x upon 3, यह माइनस 7 upon 15, इसे घांदीजे, तो आया, ठीके, अब आप ज्यांदीजे, आपको यहाँ क्या दि यहाँ बिटा 3 और 15 दिख रहा है, दिनोम ने तरफ करने, अब बच्चों इसे solve करने की 2 तरफ करने, एक तरिका हो गया, बच्चों आप यहाँ दिनोम ने तर को same बना लो, दूसरा तरिका है, आप बिटा 3 और 15 का अरसियम देंके solve करने, तो बिटा हम पहला तरिका अप्ल मैंने बिटा दिनोमिनेटर सेम करने, अब पोश्चन सॉब रहा है, तेके 5 का 2 में मुझा 10 और यह बच्चो एक्स, 3 का 5 में मुझा 15 यह मारे, यह बिटा 7 एक्स अपॉन 15 और इक्वल तू 2, ठीके, अब बच्चों इसे solve करने, आप ध्यान दिजे, बिनोमिनेटर बच्च तो दिनोमिनेटर में जो नंबर होता है, वही LCM आता है, ठीके, आपको इसे solve करने की अवश्चता ही नहीं है, ठीके, 15 यह बिटा, और पिर क्या होता है, यदि दिनोमिनेटर सेम है, तो वही LCM में आता है, और बच्चों ऊपर लिखा हुआ, जो भी है, वो साइन के साथ ह लिखा जाता है, मतलब ओपर क्या लिखा है, 10X माइनस 7, बिल्कुल वैसे लिए, 10X माइनस 7, और इकवल टू 2, ठीके, अब इन दोनों को solve करो, 10X में इसे बिटा, 7X माइनस करोगे, 3X, और अपॉन 15, और इकवल टू 2, ठीके, और solve करता है, कैसे, 3 वन जा 3, 3, 5, जा 15, ए X अपॉन 5 बचा, और इधर बचा की, ठीके, हमें X की वन चाहिए, तो बिटा, ये 5 जो डिवाइड में है, हटना चाहिए, कैसे हटेगा, 5 बच्चू डिवाइड में ही, दूसरी तरफ मल्टी प्लाइन में चला जाएगा, ठीके, ये X इकवल टू हो गया 10, इस तरह से आंसर आया, X इकवल टू 10, अब बच्चों हम आंसर को चेक करेंगे, सबसे पहने बिटा, लैप हिंसाइड डिलेटेंगे, 2X अपॉन 3 प्लस 1, ये 2, X की जगव बिटा, 10 रखा, अपॉन 3 प्लस 1, ये हो गया 20, अपॉन 3 प्लस 1, ठीके, अब बिटा, इसे सौर्व करने के दो तरीके हो गया, एक तरीका हो गया 3 और 1 का LCM दिकार हो, दूसरा तरीका के लिए, आप बिटा, धिनूम्नेटर सेम बना रहे हैं, तो कैसे बन जाएगा, देखें, 20 अपॉन 3 प्लस 1 अपॉन 1 है, दिनूम्नेटर सेम बना रहे हैं, तो बच्चों यहां 3 से उपर नीचे मल्टी प्ला रहे हैं, दिनूम्नेटर सेम बना रहे हैं, यह 20 अपॉन 3, यह 3 अपॉन 3, अब आप ज्यां दीजिए, दिनूम्नेटर सेम बना रहे हैं, जब दिनूम्नेटर सेम बना रहे हैं, तो बटा, LCM में वही नंबर आता हैं, मतलत 3 आए, LCM निकालोगे, 3 आए, और बच्चों उपर निखे गुए नमपर साइन के साथ वैसे ही आजाते हैं, मतलग 20 प्लस 3, कितना हो गया बटा, 23 अपॉन 3, ये आ गई आपकी बच्चों, राइट हैंड साइड, अब बच्चों राइट हैंड साइड के बारे, राइट हैंड साइड, 7 एक्स अपॉन 15 प्लस 3, 7 अपॉन 15, एक्स की जगव बच्चों हमने रखा 10, प्लस 3, अब सॉल कर ले देगा, बच्चों ये 5 ते टेबल से कैंसल प्राहें, 5 प्रीजा 15, 5 प्रीजा 10, क्या गना मैटा, 7 इंटू 4, आप क्या लिख सकते हो, 14 और और ये प्लस का 3, और 3 के अपॉन में कुछनेंगे मतलब 1, ठीके, आप बच्चों इसे सॉल करने के दो तरीके हो गए, आप बच्चों 3 और बनता है से मेंगा, दूसरा तरीका, आप बच्चों बना लो, तो बच्चों हम दिनोमिनेटर को सेम बना लो, देखे, 14 अपॉन 3 और ये पिटा 3 अपॉन 1, ऊपर नीचे पिटा 3 से होने कर दिया, पर दिनोमिनेटर बन गया बच्चों 3, सेम बन गया, और 3 इंटू 3 ये हो गया, ना लो, ठीके, अब आप जान दीजी, डिनोमिनेटर सेम बन गया, एलस्यम में बिटा वही नंबर आए, क्या आएगा साइड के साथ बैसे ही लिके जाते हैं, मतलब 14 प्लस 9, जोर ये 23 अपॉन 3, अब आप जान दीजे, आपनी बिटा लैट हेंड साइड निकाली, 23 अपॉन 3 है, ठीके, और बिटा राइट हेंड साइड निकाली, वह भी बच्चों 23 अपॉन 3 है, दोनों बचा इसका मतलब ब का मतलब कह सकते ही, एक्स इक्वल तू 10 इस एक्वेशन का आंसर है,